हलो बचापाटी क्या हाल चाल सब बढ़िया मैं आपका एजुकेटर और मेंटार तो आज मैं आपके सामने क्लास 10 बायोलजी का फॉस्ट चेप्टर निट्रिशिन इन एनिमल्स मैंसे दो आसान से टॉपिक्स दो स्कोर गेनिंग टॉपिक्स लेके आया हूं जिसका नाम ही न कि अमिवे क्या जो है आपको पथा होगा कि बटा अमिवा जो है इस सीन्स सैल रही तो आपको पता है कि अमिवा जो है इनके पस इरिगिलर एर में चेंट हाइब इस निनaling वार्न-के औरचानजीर आपका आपका पता है क्या मों집 faudraShowavay देखक है वो उन भूब्रिजर आप लेप होती है तो इन में फाल्स फीट पाई जादी जिनका नाम हमने सीडो पोडिया आरवी क्लास 7 से पढ़के आये हैं तो सीडो पोडिया जो है यह अपने प्रे या अपने पर्टिकल के अराउंड एंगलफ कर लेते हैं इनको आगे बढ़ा लेते हैं जैसे कि आप डाइग फूड वेक्वल बनाते हैं और और इसको इन अधर लें इन बोर्टैनिकल लैंग्विज हम या इन बायोलजे कल लैंग्विज नोंको हम बोलते हैं तो बिटा उसके बाद जब यह फैग्लस वीन बनाते है जो फूट पाटिकल ऐदे डाउधा सो मैं उसके बाद इसके उपनेयान के लिए एक याहन चला जाता है या लादा उसके बाद जया सिर्फेंट न्हीं नंडर फक्राइब्स लुदा कर सार्यपोफ करते हैं अनल में पंसी में आपके को से खाल आनि से बारें फुर्ट कि के बाद और सोझनल उसके बाहर निकल जाता है इसी के साथ दूसरा टॉपिक जो है बेटा हमारा वो है nutrition in ruminants so ruminants में सबसे पहले example जो है वो हमारी काउ की है अपने काउ देखी होगी गाई या हमारी गोट है या हमारा शीप लीजिए these are ruminants और इनमें digestion कैसी होती है इनमें assimilation वागयरा कैसा होता है तो हम देखेगे इनकी digestion तो अगर हम देखेगे बेटा जी cow, sheep, goat अगर हम देखेगे बेटा जी ये जो होते है cow, sheep, goat जो होते है इनको हम ruminants बोलते है ruminant in this sense ruminant उनको बोलते है जो rumination डिखाते है और rumination क्या होता है ये देखेज़ बेटा जी अगर ये गाई है गाई गास खाती है जब गाई गास खाती है ना तो ये गास जो ही वो अंदर चली जाती है और सीधे चली जाती है गाई के पहले stomach लेकिन इसके चार chambers है और जो बड़ा वाला chambers को हम rumin बोलते है पहले चला जाता है उसके बाद rumen से जो food है वो सीधे चला जाता है reticulum यानि reticulum में चला जाता है और इस reticulum में क्या होता है जो semi-digested food है इसको हम card बोलते है और ये card जो है ये बाहर वापस इसफेगस से cow के मूँ में चला जाता है और ये फिर उसके बाद digestive physically digest करते है इनको और इस process को हम बोलते है achieving the card और उसके बाद क्या होता है बेटा उसके बाद क्या होता है simply ये जो वापस जो card है हमारा ये वापस चला जाता है हमारे इनके omasm इनके omasm में ये और breakdown हो जाता है और omasm में breakdown होने के साथ जो इसमें water होता है वो water को absorb कर लेता है वापस से water को absorb कर लेता और उसके बाद ये जो food है ये चला जाता है cow के true stomach जिसको हो बोलते हैं यह अक्सर सवाल पूछा जाता है NTSC में या कोई Olympiard है उसमें पूछा जाता है विच वन आप फॉलिइंग इस टूमक इंटर काव और वह क्या है बेटाजी आप उमेस्ट में उसके बाद आप उमेस्ट से जब यह डाजेस्टर होके कि फुली रगेस्टर के बाद फिर जहिए समॉल इंटरस्टाइन में चला जाता है और उसके बात समॉल इंटरस्टाइन इक एक एक्स्टेंशन होती है जिसको यह सयकिला होता है इसको हमने इसको हमने नाम दिया है व्याजी सीकमila प्रेख बेटा जी, it's a small intestinal extension और इसमें क्या होता है बेटा जी, यहां पर आपकी कव की इस sack में bacteria होती है, good bacteria होती है, जो digestion of cellulose में मदद करती है, और उसके बाद जो है, जो undigestivated वो annus से बाहर चला जाता है, this was digestion in rumination, और इस process को, it's giving the curd process को बोलता है, rumination, और जो जानवर यह करते हैं, उनको हम rumination बोलते हैं, तो I hope आपको समझ आया होगा, कि rumination क्या होता है, phagocytosis क्या होता है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, तो like, share और subscribe करके, मिलते हैं अगले वीडियो में, बिल देन, अलाहाफ़स,